हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
A very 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 warm hearted welcome to all of you. This side is Abhinav Kumar Bore और आज मैं आपके समक्ष लेकर प्रस्तुत हूं world mapping का एक और पार्ट। बेसिकली इस पार्ट में हम क्या करने वाले हैं तो देखिए इस बात को अच्छे से समझिएगा कि आज की इस क्लास में हम बेसिकली जो अफ्रीका है उसके बारे में देखेंगे। लेकिन मैंने इस चीज को नोटिस करा है कि कॉन्टिनेंट के रिगार्डिंगली जब हम करना स्टार्ट करते हैं क्लास तो उसका फर्स्ट जो पार्ट आता है, जैसे हर कॉन्टिनेंट के हमारे दो पार्ट होते हैं, जो फर्स्ट पार्ट आता है स्टूडेंट का मेजर फोकस उस पर होता है। सेकंड वीडियो पर बच्चा जो है, स्टूडेंट जो है वो उतना ज्यादा फोकस होकर चीजों को कम देखता है। तो देखिए मैं आप सभी को एक एडवाइस दूंगा, याद रखें और बेहतर तरीके से इस चीज को अपने दिमाग में कंसोलिडेट करें कि अफ्रीका के केस में आपको अपनी अप्रोच बदलने की आवश्यकता होगी। हमेशा याद रखिए कि अफ्रीका अगर मैंने आपको पढ़ाने का प्रयास करा और इस प्रयास में मुझे कम से कम नहीं तो तीन क्लासेस लगेंगी, बिकॉज क्लास की लेंथ एक घंटे से ऊपर करना या डेढ़ घंटे से ऊपर करना फिर ये लिथार्जिक हो जाता है, उसकी क्वालिटी जो है वो स्टूडेंट तक पहुंच नहीं पाती। फाइन, तो मैं चाहता हूं कि इसे हम दो या तीन पार्ट में करके पढ़ें और मैं ये उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग इसे उतने ही इंटरेस्ट से देखेंगे जितने इंटरेस्ट से आप फर्स्ट पार्ट को देखते हैं। अब यहां पर ये रिक्वायरमेंट क्यों है तो समझिएगा कि एक सबसे बड़ी समस्या ये है कि अफ्रीका में इसके जियोपॉलिटिकल एंगल्स बहुत सारे हैं, इसके ज्योग्राफिकल एंगल्स बहुत सारे हैं, इसको जियोलॉजिकल एंगल्स बहुत सारे हैं। मतलब जैसा आप मेरे डायग्राम में पीछे देख पाएंगे, याद रखें इसमें जो है फिलहाल इस क्लास में तो नहीं, पर याद रखिए कि चूंकि आप सभी ने जो है एक आप कह सकते हैं रिक्वेस्ट टाइप से या फिर आप सभी का एक मन था कि हम फिजिकल ज्योग्राफी का एक सेक्शन कंप्लीट करें। हमारे जो एनसीईआरटी की क्लास थी, जो मैराथन थी जो संडे को हुई थी, वो उस मैराथन में हम इंडियन ज्योग्राफी के 100% और फिजिकल ज्योग्राफी के मेजर जो डायमेंशंस थे, कंसेप्ट थे, हमने उसे टच करा था। अब डेडिकेटली एक मैराथन जो है वो संडे को है, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी उसमें आएंगे और उसमें फिर मैं जो है कुछ इस प्रकार से आपको हर एक टेक्टोनिक एक्टिविटी के बारे में, हर एक जियोलॉजिकल, जियोमॉर्फोलॉजिकल अर्थात भू आकृतिक, भूगर्भिक से लेकर क्लाइमेटोलॉजिक तक हम सारे डायमेंशंस को कवर करने का प्रयास करने वाले हैं और मोस्ट प्रोबेबली हम कर भी लेंगे। अब यहां पर मेरा आपसे कहना है कि अफ्रीका के केस में आप पाएंगे कि अफ्रीकन प्लेट का एक बार कोलिजन जो है वो महासागरीय प्लेट के साथ होता है, अर्थात टकराव जो है महासागरीय प्लेट के साथ भी होता है। एक बार आप पाएंगे कि महाद्वीपीय प्लेट के साथ भी होता है। मुझे ये सब चीजें आपको समझानी पड़ेंगी, अन्यथा की स्थिति में आपको चीजें क्लियर नहीं होंगी। तो देखिए हम इसे कुछ सेक्शन में डिवाइड करेंगे और मैं ये मानकर चलता हूं कि आप सभी उस सेक्शन को उतने ही इंटरेस्ट और उतने ही फोकस्ड मैनर में देखेंगे। बिफोर आई स्टार्ट, देखिए बच्चे याद रखें कि ये जो P2I का बैच है इसमें जो है क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं और याद रखिएगा कि इन क्लासेस में एडमिशन की लास्ट डेट 15 अक्टूबर है। इसे समझिए, 10 तारीख से मैंने यहाँ पे क्लासेस स्टार्ट कर ली हैं और ये याद रखिएगा कि ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, आपके पास तीनों ऑप्शंस अवेलेबल हैं। और ये भी याद रखिए कि इन तीनों ही ऑप्शंस में वैलिडिटी का डिफरेंस है। अगर आप 24 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, 25 के लिए, 26 के लिए, आपके पास तीनों वैलिडिटीज प्रेजेंट है। ये जो है ये मेरा कोड है, आप इसे लगाएंगे तो आप इन सारे कोर्सेज को मिनिमम कॉस्ट पे, जैसा मैंने पहले भी डिस्कस करा है, उसमें प्रिवेल कर पाएंगे। पहला डायमेंशन। दूसरा डायमेंशन याद रखें, जो मिनिमम कॉस्ट है मैं बता दूं आपको, ये जो है आपको कुछ इस कॉस्ट पर पड़ेगा। अब ये याद रखिएगा कि आपको जो है वो हमेशा इस बात पर फोकस रखना है कि जो कोर्सेस हैं इसमें आपको केवल और केवल क्लासेस नहीं मिलनी है। याद रखिए लाइव क्लास होगी, आप फैकल्टी से इंटरेक्ट कर पाएंगे, आप ऑडियो वीडियो में डाउट पूछ पाएंगे और साथ ही आपको मेंटर अलॉट होगा, आप अपने जो डाउट्स हैं, जो डिस्कशंस हैं, वो अपने मेंटर के साथ डिस्कस कर सकते हैं। इसके अलावा ये भी याद रखें कि आपके पास टेस्ट सीरीज का ऑप्शन होगा, एसआईपी प्रोग्राम ये क्लास के अलग चलेगा, मतलब एक क्लास चल रही होगी फिर अलग से एक एसआईपी प्रोग्राम चलेगा जिसमें आपको जो है वो 75 घंटे से ज्यादा की क्लासेस दी जाएंगी, स्पेशली क्रैश कोर्स के फॉर्म में आपके प्री के लिए। फाइन। अब ये जो क्लासेस होंगी ये अलग से प्री के पहले अलग से स्टार्ट होंगी, फिर जब मेंस आएगा तो मेंस के लिए फिर एस आई एम जो एस आई एम है सक्सेस इन मेंस का प्रोग्राम स्टार्ट होगा। और इसी प्रकार से अगर आपका प्री निकलता है और मेंस के लिए जाते हैं आप, तो आपके लिए दूसरा ऑप्शन होगा जहां पे आपको बुला लिया जाएगा, StudyIQ अपने खर्चे पर आपको आगे की पूरी तैयारी कराएगा। तो मैं ये मानकर चल रहा हूं कि इससे बेस्ट ऑफर, इससे बेस्ट अपॉर्चुनिटी आपके पास नहीं हो सकती। मैं आप सभी को देखना चाहता हूं, याद रखें कि इस मैनर से, जिस मैनर से मैं पढ़ा रहा हूं, I definitely and perfectly knows कि वही बच्चा पढ़ सकता है जिसमें पढ़ने की इच्छा शक्ति हो, जिसमें पढ़ने का जो है वो करेज हो। अब समझिए, अगर आपके अंदर ये करेज है, ये आग है, ये जुनून है, तो इसे प्रिवेल करिए। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आप अपनी जर्नी में बहुत आगे फॉरवर्डेड फील करेंगे। फाइन। अब देखें, याद रखिए कि आपको ये डेट याद रखनी है और दूसरी चीज है कि अगर आप इस कोड को यूज करते हैं तो it is like appreciation for me and you also के हम जो है वो आप जो है मेरे माध्यम से एक अच्छे पाथ पर आगे बढ़े। It is like appreciation for me if you use to use this code while entering in the batch. Okay, चलिए तो हम आगे बढ़ते हैं और मैं ये मानकर चल रहा हूं कि मैं आप सभी को इस बैच में आने वाली क्लासेस में देखने वाला हूं। याद रखें क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं 10 अक्टूबर से, 15 अक्टूबर को लास्ट डेट होगी। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं अफ्रीका महाद्वीप को। सबसे पहले तो इसकी आउटलाइंस ड्रॉ करें और याद रखिए ये सुपर मोस्ट इंपॉर्टेंट, मैं आपको यहां पर लिख दूं, this is one of the most important continent.
कुछ सबसे महत्वपूर्ण महाद्वीपों में से एक है बेसिकली ये कॉन्टिनेंट। क्लियर? अब देखें इसमें बहुत सारी, अब मेरी ना एक रिक्वेस्ट आप सभी से है, मानकर चलिए मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर आपने फिजिकल ज्योग्राफी नहीं पढ़ी बच्चे, देखिए मैं अच्छे से, मैं एक बात जानता हूं और मुझे आपके कमेंट से पता भी चलता है, और एक बात बताऊं, मैं सभी के कमेंट पढ़ता हूं और बाय डिफॉल्ट बीच बीच में कुछ लोगों के जो है वो शैतान टाइप के कमेंट्स भी होते हैं, उन्हें भी पढ़ता हूं, और सारे कमेंट्स जो है वो मैं खुद रात में बैठकर रीड करता हूं जिस समय मैं टेलीग्राम चैनल पे अपना लिंक देता हूं। और वो सभी बच्चे जिनके पास जो है, देखिए ये जो ज्ञान है, ये जो नॉलेज है, ये सभी तक जितना हो सके उतना पहुंचाने का प्रयास है। आप सभी देखा करें, अगर कोई स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में ये लिखता है कि टेलीग्राम का लिंक क्या है, तो ये आपकी एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी है जब वो चीज़ आप तक पहुंच रही है। ये जो मैं भी यहाँ प्लॉट करूंगा वो सब कुछ आपको जो है मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। अगर कोई बच्चा कमेंट सेक्शन में पूछता है तो आप में से जिसके पास भी जो है जानकारी हो वो उसे दे दिया करें। और ये भी याद रखें कि एक बार मैं बता भी दूं, अभिनव बोहरे ज्योग्राफी, फाइन, ये जो है ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप जाकर इससे डाउनलोड कर लें, एक डायमेंशन। और दूसरी चीज ये भी याद रखिएगा कि इसमें जो इस वीक बेसिकली मैराथन होने वाली है, मैं ये चाहता हूं कि आप सभी लोग जो है वो लाइव आए। लाइव क्यों आए इसको याद रखिए कि रिकॉर्डेड फॉर्म में जो बच्चा देख रहा है वेरी गुड, बट मैं ये चाहता हूं कि मैं उन स्टूडेंट के साथ इंटरेक्ट करूं, क्योंकि मैं जनरली लाइव जल्दी नहीं आता, फाइन। तो मैं चाहता हूं कि मैं आप लोगों के साथ इंटरेक्ट करूं और इंटरेक्ट करते हुए मैं आपको याद कराऊं। क्लास में सिर्फ पढ़ाना नहीं है, आपको क्लास में याद कराकर भेजना है। तो आप लोग कोशिश करें, एक तो आप लाइव आए, दूसरी चीज ये याद रखिए कि इसमें उसका बहुत रोल है। मैं प्रयास करूंगा कि पहले मैं आपको टेक्टोनिक वाला पोर्शन करा दूं। रीजन क्या है, अगर आपने इसे समझ लिया तो बहुत सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं। जैसे अगर मैं आपको बताऊं ये अफ्रीका है, चलिए हम ड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं। याद रखें ये बेसिकली अफ्रीका है। अब यहां समझिएगा, ये जो अफ्रीका वाला पोर्शन है ना, हमेशा याद रखें कि इसमें आपको कहां पर्वत दिख रहा है, कहां पठार दिख रहा है, कहां मैदान दिख रहा है, कहां नदियां दिख रही हैं, कहां घाटी दिख रही है। अब इसमें बहुत सारे डायमेंशन है। मैं प्रयास भी करूं, अगर मैं अपने फुल एफिशिएंसी से भी काम करता हूं बच्चे, तो भी मैं इसे पूरा एक वीडियो में नहीं करा सकता, दो में भी नहीं करा सकता। याद रखें क्वालिटी डज मैटर। मुझे चीजों को आप तक पहुंचाने के लिए थोड़ा एक स्टेप अहेड जाकर उन चीजों को आप तक लाना पड़ता है। तो इसे समझें कि अगर मैं कहूं तो यहां आपको क्या-क्या दिखाई देता है। देखिए रफली अगर हम इसे मार्क करें तो आपको इस स्थान पर जो है वो ग्रेट अफ्रीकन रिफ्ट वैली दिखाई देती है, फाइन। ये अफ्रीका की महान भ्रंश घाटी है। अब इस भ्रंश को समझाने के लिए एक डेडिकेटेड क्लास लगेगी मुझे 30-40 मिनट्स की। मैं इसे और साथ में इसकी झीलों को अलग से बताना चाहता हूं, क्योंकि एक-एक झील का जियोपॉलिटिकल एंगल भी है, ज्योग्राफिकल एंगल भी है, और सबसे इंपॉर्टेंटली ये आने वाले समय पे बहुत न्यूज में रहेगा। और तब मैं ये चाहता हूं कि वो स्टूडेंट जिन्होंने क्लास अटेंड करी हो वो प्राउडली इस बात को कह पाए कि यस ये अभी न्यूज में जरूर है, पर हम इसे StudyIQ में पहले ही पढ़ चुके हैं।
क्लियर? तो एक तो यहां वाला डायमेंशन है और मैं दावे के साथ कह सकता हूं आपने वो डायमेंशन पहले नहीं पढ़े होंगे। इसी प्रकार से आपको इस स्थान पर पर्वत दिखाई देंगे। हम कुछ इसमें जो है वो चीजें रफली ऐड करें फिर हम आगे बढ़ते हैं। ध्यान दें, इस स्थान पर जो है आपको इस प्रकार से पर्वत दिखाई देंगे। ये जो पर्वत हैं याद रखिए इन्हें जो है एल्प्स पर्वत कहा जाता है। याद रखें एल्प्स कहाँ आता है, एल्प्स यूरोप में आता है। यही कंफ्यूजन होता है, इसे एटलस कहते हैं, एल्प्स इसके ऊपर है। तो एक चीज याद रखें, इस स्थान पर आपको जो है वो पर्वत दिखाई देंगे। तो एक तो आपको यहां पर्वत दिखाई देंगे। अब मैं इनके बारे में कुछ बताना चाहता हूं। क्या बताना चाहता हूं, तो पूरा अफ्रीका महाद्वीप आगे शिफ्ट हुआ और एक टकराव हुआ है। फाइन, अब इसके बारे में एक डिस्कशन होगा। ओके, अब देखें इसके पश्चात ये जो क्षेत्र है याद रखिएगा, इस क्षेत्र को बेसिकली क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है सहारा का मरुस्थलीय भाग। इस प्रकार से जो है आपको सहारा का मरुस्थल दिखाई देगा। जस्ट अ सेकेंड। अब इसी प्रकार से याद रखें आपको नीचे भी कुछ मरुस्थल दिखाई देंगे, जैसे आपको इस स्थान पर जो है वो कालाहारी मरुस्थल दिखाई देगा। अब मैं इसके बारे में आपको डिटेल में समझाना चाहता हूं, समझिएगा इस चीज को कि ये जो है वो मरुस्थल है जिसे कहा जाता है कालाहारी मरुस्थल। इसी प्रकार से यहां पर आप आएंगे तो यहां पे बोत्सवान ये एक मरुस्थल दिखाई देगा। तो ये जो चीजें हैं, इसी प्रकार से यहां आपको उष्णकटिबंधीय वन दिखाई देंगे, सदाबहार वो भी, जिसे कहा जाता है कांगो रिवर बेसिन के वन। और इसके बीच में आपको सहारा का सवाना का घास का मैदान दिखाई देगा। तो ये जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है ये कांगो का एरिया है। अब इसी तरीके से आपको इस स्थान पर जो है एक घास का मैदान दिखाई देगा। ये पृथ्वी का सबसे बड़ा घास का मैदान है। अब देखिए मुझे इन सभी के बारे में आपको कुछ ना कुछ समझाना है, पर अभी थोड़ा सा ये मैं आपको समझाना चाहता हूं कि अगर हमने इसे फोकस करा तो हम कुछ बाहर की चीजों को जो है वो मिस कर जाएंगे। जस्ट अ सेकेंड। तो पहले हम इस पोर्शन को बाहर से देख लें, फिर हम जो है आगे की चीजों में आए। तो आइए सबसे पहले इसकी शेडिंग करें, फिर हम स्टार्ट करते हैं। इस प्रकार से आपको इसके आसपास जो है वो सागर दिखाई देगा। याद रखें इसके एक तरफ कौन सा सागर है, तो इस स्थान पर याद रखिए आपको, देखिए मैं इसीलिए आपसे चाहता हूं कि आप सभी थोड़ा सा कंसंट्रेशन के साथ देखें, बिकॉज यहां पर कंफ्यूजन होगा। देखिए याद रखें जो अफ्रीका महाद्वीप है इसके एक साइड आपको कुछ इस तरीके से याद रखें, यहां आपको दिखाई देगा अटलांटिक, ओके। और ये याद रखिए कि इसके इस साइड मतलब इसके नीचे ये है दक्षिण सागर या साउथ सी। इसी प्रकार से ये जो साइड है नीचे वाला, ये दिखाई देगा। इस साइड आपको जो है इंडियन ओशन दिखाई देगा, अर्थात हिंद महासागर। ओके, अब याद रखें कि इसके ऊपर आपको इस प्रकार से, अब यहां पर आपका कंसंट्रेशन इज रिक्वायर्ड, मैं इसे जूम करके यहां पर बनाने वाला हूं। ओके, अब देखिए, याद रखें ये जो एरिया है, इस एरिया में आपको एक स्थान दिखाई देगा। ध्यान से देखें, याद रखिए इस स्थान पर आपको एक जो है वो डायमेंशन दिखाना चाहता हूं मैं। याद रखें इसे कहा जाता है सनाई का प्रायद्वीप। क्या कहा जाता है? रिपीट करेंगे इस लाइन को, याद रखें इसे कहा जाता है सनाई प्रायद्वीप। अब मैं इसके बारे में आपसे कुछ डिस्कशन चाहता हूं। अब इसीलिए हम यहां पर होल्ड लेंगे और इसके बारे में डिस्कस करेंगे, बट पहले हम यहां मार्किंग कर लें। याद रखें आपको दूसरे पोर्शन में कुछ इस तरीके से यहां पर एक वाटर बॉडी दिखाई देगी। जस्ट अ सेकेंड, याद रखें इस वाटर बॉडी को क्या कहा जाता है? इसे बेसिकली कहा जाता है रेड सी, अर्थात लाल सागर। मैं इसके बारे में भी आपसे कुछ बात करना चाहता हूं। ओके, अब देखिए एक पोर्शन ये हो गया सनाई का। अब याद रखिए सनाई से जो है वो जुड़ा हुआ है क्या? सनाई से जुड़ा हुआ है अफ्रीका किससे? एशिया से। और सनाई में ही आपको अभी मैं इसका मैप बनाकर दिखाऊंगा तो आपको और चीजें क्लियर होंगी। अब इसी प्रकार से याद रखें इस स्थान पर आपको जो है वो यूरोप दिखाई देता है, स्मगलर्स का कॉन्टिनेंट। हमें अभी यूरोप के इतने ही पोर्शन की आवश्यकता है, बाकी ऊपर भूमध्य सागर है। फाइन, आ जाएं इसे थोड़ा सा फिल कर दें। अब मैं चाहता हूं कि हम इस पर भी एक चर्चा करें। ये जो है वो जिब्राल्टर वाला एरिया है, तो इन पे फोकस करेंगे, इसके बाद हम नीचे आएंगे। क्लियर? अब देखें यहां ध्यान से याद रखिए ये जो अटलांटिक वाला पार्ट है और ये जो साउथ सी है, ये हमारे लिए जियोपॉलिटिकली इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि अभी मैं यहां पर जो है वो कुछ चीजें बनाने वाला हूं। ओके, तो देखिए सबसे पहले ये जो पोर्शन है इसके लिए देखना स्टार्ट करें। याद रखें इसे कहा जाता है जिब्राल्टर, एंड I know आप सभी को याद होगा जिब्राल्टर जल संधि के बारे में। अब याद रखिए ये जल संधि जो है ये अलग करती है किसको? यूरोप को अफ्रीका से, ये आपको पता है, इसे मैं यहां मेंशन कर दूं। फाइन। अब इसके अलावा ये याद रखिए कि जिब्राल्टर वास्तविकता में एक सागर है, एक एरिया है, एक स्ट्रिप है। कौन सी स्ट्रिप है? तो आइए मैं आपको इसके दर्शन कराता हूं, ध्यान से देखिएगा। इसे कुछ इस तरीके से देखें, इस तरीके से। अब मैंने जो उस समय बताया था वो सतही तौर पर इंट्रोडक्टरी क्लास में था। आइए इसकी डिटेलिंग करते हैं। पहली चीज तो यहां ध्यान से देखें, याद रखें कि इस स्थान पर जो है आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, ये है यूरोप का पोर्शन। इसी तरीके से याद रखें आपको यहां पर जो है ये अफ्रीका का पोर्शन दिखाई देगा। अब यहां ध्यान से देखिए मैं आपको क्या दिखाना चाहता हूं। पहली चीज तो यहां पर एक इस्थमस दिखाई देगी। अब वो स्टूडेंट जो मेरा वीडियो पहले से देख चुके होंगे उन्हें पता होगा मैं इस्थमस का अर्थ क्या होता है। अगर कोई स्टूडेंट पहली बार देख रहा है तो याद रखिए इस्थमस का मतलब होता है।
स्थल जल डमरू मध्य या फिर स्थल डमरू मध्य। फाइन। अब ये स्थल डमरू मध्य क्या है, तो आइए मैं आपको यहां पर सिंपल वर्ड्स में समझाऊं। तो अब यहां देखिए ध्यान से, याद रखें कि ये जो एरिया है, ये एरिया वास्तविकता में एक छोटा सा प्लेस है। फाइन, एक जमीन का पतला टुकड़ा है। और याद रखिए ये जो पतला टुकड़ा है, इस पतले से टुकड़े को आप कह सकते हैं तीनों दिशाओं से किससे घिरा हुआ है, सागर से घिरा हुआ है, पहली चीज। अब याद रखिए कि ये जो टुकड़ा है जमीन का, ये जो इस्थमस है, इस पूरे एरिया का नाम देखिए मैं यहां पर इसे हटा दूंगा, पहले आप इसे समझ लें। याद रखिए इस पूरे टुकड़े का नाम बेसिकली क्या है, इस पूरे टुकड़े का नाम है जिब्राल्टर। ठीक, अब याद रखें इसके ऊपर आपको कौन सा देश दिखाई देगा, यहां आपको दिखाई देगा स्पेन। क्लियर। इसके नीचे आपको कौन सा देश दिखाई देगा, यहां पर दिखाई देगा मोरक्को। क्लियर। अब इसके बाद याद रखिए ये जो प्लेस है, ये प्लेस आता है ब्रिटेन के अंदर में। फाइन। अब ये याद रखिए कि जिब्राल्टर एक रास्ता है, यहां आपको क्या दिखाई देता है, यहां आपको दिखाई देता है एटलांटिक ओशन, और यहां आपको क्या दिखाई देता है, यहां दिखाई देता है मेडिटेरेनियन अर्थात भूमध्य सागर। तो इसे समझिए कि सबसे पहली चीज तो ऊपर स्पेन, नीचे मोरक्को, ये स्पेन और मोरक्को के बीच में है। दूसरी चीज ये समझिए कि ये ब्रिटेन मोरक्को के बीच में है। तीसरी चीज ये भी समझिए कि चूंकि एक छोटा सा एरिया है और इसके आगे तक का क्षेत्र ब्रिटेन के पास है, इसलिए आप कह सकते हैं ब्रिटेन और स्पेन के बीच में है। अब इसमें तीसरा डायमेंशन याद रखिए कि ये जो इस्थमस है, ये इस्थमस निकली क्यों है। फाइन। अब इसी बारीकी को मैं आपको समझाना चाहता हूं और इसे ही आपको याद करने का प्रयास भी करना है। क्या बारीकी है, तो देखिए अब आ जाइए प्लेट टेक्टोनिक में। अब अगर आप मैराथन में आते हैं तो फिर आपको इसका और डिटेल्ड वर्जन देखने को मिलेगा। देखिए आप पाएंगे कि यहां पर एक प्लेट है, समझिएगा, मान लेते हैं ये एक प्लेट है। हम पहले ऑब्जर्वर एरिया बना लें जिससे आपको बाद में कंफ्यूजन ना हो अगर मैं कोई चीज समझाता हूं तो। देखिए ये एक प्लेट है, क्लियर। अब ये प्लेट यहां से नीचे जा रही है, ओके। दूसरी प्लेट है, अब समझिए कि दूसरी प्लेट भी अगर जो है वो इस प्रकार से नीचे जाए, कुछ इस तरीके से, जब दोनों ही प्लेटें नीचे जाएंगी तब की स्थिति में गहरे सागर का निर्माण होता है। यह सागर का वो भाग है जो वास्तविकता में क्या है, बहुत गहरा है, ओके। देखिएगा ये पूरा ही पोर्शन मान लें कि अभी आपको प्लेटों की जानकारी नहीं है, इसलिए मैं बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन आपसे नहीं करूंगा, लेकिन समझें इस चीज को कि ये जो पोर्शन आपको दिख रहा है, ये ऊपर वाला, ये पूरा सागरीय है, यानी कि ये दोनों ही प्लेटें कैसी हैं, ओशनिक है। याद रखें जो जो ओशनिक प्लेट होती है अर्थात जो सागरी प्लेट होती है, हमेशा याद रखिएगा इसकी चौड़ाई कम होती है, ये पतली होती है और टकराने पर ये दोनों ही अंदर जाती है। मैं डिटेल में समझाऊंगा एक एक डायमेंशन के अंदर क्यों जाती हैं, कैसे जाती हैं, ये किसके अंदर जाती हैं। यहां अगर मैं आपसे कहूं कि अंदर क्या भरा हुआ है, तो जस्ट अ सेकेंड, अगर मैं आपसे कहूं तो यहां क्या भरा हुआ है, तो आपको हमेशा याद रखना है यहां पर लावा भरा है, मैग्मा भरा है। अब यह है लावा या कह लीजिए मैग्मा। अब इस मैग्मा के अंदर ये दोनों प्लेटें जा रही हैं। अब समझिए, जब ये दोनों ही प्लेटें अंदर जाएंगी कुछ इस प्रकार से यहां पर जो है वो पानी तैरेगा, तो याद रखें एक जगह आएगी जहां पर जो है वो सागर बहुत गहरा होगा। अब ये याद रखिए कि इस स्थान पर या मैं कहूं इस पूरे ही एरिया में शिप चलाना बहुत सुरक्षित है क्योंकि सागर बहुत गहरा है। लेकिन याद रखें इसके विपरीत हो रहा है कहां, जिब्राल्टर के एरिया में। अब देखिए बहुत ध्यान से समझिएगा, मैं जो समझाना चाह रहा हूं अगर आप उसे समझ गए तो आपको जो है वो बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग आएगी। याद रखें कि ये जो प्लेस है, यहां देखें ये दो प्लेट्स हैं, जब हम आगे जो है वो प्लेट टेक्टोनिक में देखेंगे तब आपको समझ में आएगा। यहां पर सागरी प्लेटें टकरा रही हैं और कुछ इसी प्रकार का दृश्य है। जस्ट अ सेकेंड, कुछ इसी प्रकार का दृश्य है, सागर गहरे हैं यहां पर। लेकिन अब है क्या इस स्थान पर, याद रखिए कि यह भी स्थलखंड की प्लेट है, यह भी स्थलखंड की प्लेट है। तो देखिएगा मैं यहां यही समझाना चाह रहा हूं आपको कि जब दो स्थलखंड की प्लेटें आपस में टकराती हैं कुछ इस तरीके से, तो याद रखिए स्थलखंड की प्लेटों के टकराने पर होता यह है कि दोनों ही प्लेटें टूटती नहीं हैं, दोनों ही प्लेटें अंदर नहीं जाना चाहती। अब ये क्यों नहीं जाती तो मैं आपको बाद में समझाऊंगा बहुत ही आसान लैंग्वेज में। याद रखिए कि जब दो प्लेटें आपस में टकराएंगी और वो महाद्वीपीय होंगी, यानी कि वो कठोर होंगी, साथ में ठोस होंगी, उनके ऊपर पानी नहीं होगा, वो प्लेटें जब टकराएंगी तो याद रखिए कि उस स्थान पर आप पाएंगे कुछ इस तरीके से पहाड़ों का, पर्वतों का निर्माण हो जाएगा। और याद रखिए अगर मैं आपसे कहूं तो ये है कुछ अफ्रीका वाला पोर्शन, रफली अगर हम देखें ये आपको अफ्रीका वाला पोर्शन दिखाई देगा, और रफली अगर हम देखें तो आपको कुछ इस प्रकार से जो है वो यूरोप वाला पोर्शन दिखाई देगा। और याद रखें कि इस स्थान पर भी आपको पर्वत देखने को मिलते हैं और इस स्थान पर भी आपको पर्वत देखने को मिलते हैं। अब ये क्यों बने हैं तो सिंपल सी बात है, ऊपर जैसा आपने यहां देखा दो प्लेटें टकराएंगी तो दोनों के प्लेटों के टकराने पर जो रॉक्स हैं, जो चट्टाने हैं वो बाहर आएंगी। याद रखिए एक तरफ जो है आपको एल्प्स दिखेगा, एक जगह जो है एटलस दिखेगा। एल्प्स आ जाएगा कहां पर, यूरोप में, एटलस कहां आ जाएगा, अफ्रीका में। अब ये याद रखिए कि आपको जैसा मैंने बताया था किस चैप्टर में, जैसा मैंने डिस्कस करा था इंडियन ज्योग्राफी में कि हिमालय में आपको दो बैंड दिखाई देते हैं, बस यही एक स्थिति जो है जिब्राल्टर के कारण आती है। याद रखिएगा इस स्थान पर जब टकराव होता है तो हमेशा याद रखिए कि जिब्राल्टर वाला क्षेत्र जो है वो सिकुड़ता जाता है। मैं ये समझाना चाह रहा हूं, आप समझिए कि सिकुड़ता जा रहा है और यहां पर सिकुड़ने से एक पर्वत की ऊंचाई है वो बढ़ती जा रही है। अब समझिए इस चीज को, कितना क्रूशल है इस बात को जानना। याद रखिए जियोपॉलिटिकली भी कि जो ये वाला हिस्सा है, यहां पर जो आपको दिखाई देगा जो भूमध्य सागर है, हमेशा याद रखिएगा कि भूमध्य सागर वाला क्षेत्र वास्तविकता में ऐसा क्षेत्र है जहां से ट्रेड बहुत होता है। इसके दो माउथ, एक माउथ एक टेल है, यानी कि यहां से आप सुएज नहर की सहायता से सनाई जो प्रायद्वीप है, अभी मैं डिटेल में समझाऊंगा इसे, सनाई प्रायद्वीप से आप एशिया की तरफ आ जाएंगे और इसमें एंटर करने के लिए आप जिब्राल्टर संधि का उपयोग करते हैं। याद रखिए एक प्लेट रुकी हुई है, दूसरी ऊपर जा रही है, इन दोनों के बीच में टकराव हो रहा है। और याद रखिएगा कि चूंकि इनके बीच में टकराव हो रहा है, आप पाएंगे कि जिब्राल्टर वाला जो एरिया है, जिब्राल्टर वाला जो प्लेस है, ये क्लोज हो रहा है और यहां पर जो पर्वत है, याद रखिए इसकी ऊंचाई अकेले बढ़ रही है। अब चूंकि इस अकेले की ऊंचाई बढ़ रही है तो जितना ये ऊंचा जाएगा, याद रखिए कि जिब्राल्टर में जो निकलने का रास्ता है ये उतना ही सकरा होता जाएगा, उतना ही नैरो होता जाएगा, ये संधि जल्दी ही बंद हो जाएगी। अब ये जो ट्रेड पाथ है, इसका समस्या का सोल्यूशन बिल्कुल है, आरडीएक्स लगाएंगे, तोड़ देंगे प्लेट को। लेकिन ये सच्चाई है कि जियोपॉलिटिकली तो एक इंपॉर्टेंस है ही, लेकिन सच्चाई ये है कि इस एरिया का क्लोज होना आज नहीं तो कल होना जरूर है। ओके, अब जब ये कार्यक्रम होगा, जब आरडीएक्स लगाया जाएगा, जब ये सारी चीजें होंगी, ये सब कुछ न्यूज में आएगा और आपको पहले से पता होगा इसका रीजन क्या है। ओके, अब एक ये जिब्राल्टर वाला पार्ट आपको याद रखना है। अब आ जाइए सनाई प्रायद्वीप, इसे थोड़ा सा देखते हैं। आइए इसे यहां पर ऑब्जर्वर एरिया में देखना प्रारंभ करते हैं। देखिए सबसे पहले तो ध्यान दें, याद रखिएगा आपको इस स्थान पर सनाई में कुछ चीजें पता होनी चाहिए। अगर आपने मेरा जो है वो हमास वाला वीडियो देखा हो तो मैंने वहां पर जो है ये समझाया था कि किस प्रकार से इजराइल ने जो है कैप्चर करा है आसपास के एरिया को, कैप्चर करा था बेसिकली एरिया को सेकेंड वॉर में, जहां पर इजराइल और अरब के बीच में वॉर हुई थी। मैं मानकर चल रहा हूं आप सभी ने वो वीडियो देखा होगा तो आप सभी को पता होगा। ओके, अगर नहीं पता तो आज की क्लास में आप एक रफ आइडिया तक पहुंच ही जाएंगे। ओके, चलिए आ जाएं, यहां ध्यान से देखें। याद रखिए कि ये वाला जो पोर्शन है ये कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगा, ये इजिप्ट वाला एरिया है, ठीक है। ये कौन सा पोर्शन है? ये इजिप्ट वाला पोर्शन है। अब यहां ध्यान से देखिएगा, याद रखें कि इस वाले पोर्शन में आपको इस तरह से एक प्रायद्वीप दिखेगा जो यहां से जुड़ा हुआ है, ठीक है। यहां ध्यान से देखिए, ये यहां से जुड़ा हुआ है। ओके, इस प्रायद्वीप को कहा जाता है सनाई का प्रायद्वीप या सिनाई प्रायद्वीप। अब समझिए, ये जो सिनाई प्रायद्वीप है, इसे प्रायद्वीप क्यों कहते हैं? तो पहले तो यहां समझ ले कि ये कौन सा देश है, ये है इजिप्ट।
अब इजिप्ट किसका पार्ट है? इजिप्ट पार्ट है अफ्रीका का। और ये जो सनाई वाला एरिया है, इस सनाई वाले एरिया के इस तरफ यहां पर आप पाएंगे, यहां से जो है वो स्टार्ट हो जाता है कुछ इस तरीके से। यहां मैं ड्रॉ करूं अगर, तो यहां से स्टार्ट हो जाता है एशिया का पोर्शन। ये पोर्शन जो आप देख रहे हैं ये एशिया का पोर्शन। और अब यहां याद रखें कि इस स्थान पर आपको जो है वो मैपिंग वाले पोर्शन में याद रखना है कि यहां आपको दिखाई देता है इजराइल। ओके, ये है इजराइल वाला पार्ट जो अभी न्यूज में है। ओके, अब ये देखिए, ये जो इजराइल है उसने सनाई वाले जो एरिया है इसे एक समय पर सेकेंड एंग्लो अफगान वॉर में, सेकेंड बेसिकली इजराइल और अरब वॉर में, एंग्लो अफगान नहीं है, इजराइल और अरब वॉर में इसे कैप्चर कर लिया था और जीत लिया था इजिप्ट से। अब याद रखिएगा कि इसके पश्चात 1990 के दशक में इजराइल और इजिप्ट के बीच में जो है वो पीस ट्रीटी हुई, शांति समझौता हुआ। और याद रखिएगा इस शांति समझौते में जो इजिप्ट था उसने एक्सेप्ट करा कि इजराइल एक नेशन है। और याद रखिए ये पहला अरब देश बना जिसने माना कि इजराइल एक देश है। क्लियर? अब याद रखिए दूसरा डायमेंशन क्या है? दूसरा डायमेंशन यह है कि इसी कारण इजराइल के पीएम को और इजिप्ट के पीएम को नोबेल पीस प्राइज दिया गया। लेकिन हुआ यह कि जो एक्सट्रीमिस्ट थे इजिप्ट के, इन्होंने अपने ही पीएम का क्या कर दिया, असैसिनेशन कर दिया, उनकी जो है वो हत्या कर दी। अब याद रखें इसका कारण क्या था? कारण यह था कि ये मानना चाहते थे और ये चाहते थे बेसिकली कि इजराइल को एज अ सेपरेट नेशन कभी भी किसी इस्लामिक नेशन को एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। और यही कारण है कि जो यहां पर इस्लामिक ब्रदरहुड के नाम से ऑर्गेनाइजेशन है जो कनेक्शन रखता था पहले किसके साथ, हमास के साथ, यही कारण है कि इजिप्ट का भी हमास के साथ नहीं बनता। Pin point super solid answer is this. कोई भी इस्लामिक देश आज के समय जो है वो इजिप्ट के साथ, माफ कीजिएगा, हमास के साथ नहीं खड़ा है, और जो भी खड़ा है वो साइलेंटली मन के अंदर खड़ा है, एक्चुअल में नहीं खड़ा। फाइन। और इसका सबसे बड़ा कारण क्या है? इसका सबसे बड़ा कारण है कि हमास ने ऐसी ही कुछ जियोपॉलिटिकल मिस्टेक्स करी थी। याद रखें कि इजिप्ट थॉरोली अगेंस्ट है किसके, हमास के। कारण यही है ज्योग्राफी। याद रखें कि इजिप्ट ने एक्सेप्ट करा था, इजिप्ट ने इस एरिया के लिए एक्सेप्ट करा था कि इजराइल क्या है, एक देश है। अब ये जियोपॉलिटिक्स है क्योंकि इजराइल ने इस एरिया को जीत लिया था, जीतने के बाद खुद से वापस करा किसे, इजिप्ट को। तो इजिप्ट की यहां रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है, यहां कर्तव्य बन जाता है कि इजराइल को जो है क्या माने, एक देश माने। जब देश मानेगा ही नहीं तो उसे वापस कैसे लेगा, आप समझ पा रहे हैं? फाइन। तो इजिप्ट ने इस एरिया को वापस लेने के लिए इजराइल से क्या करा, मित्रता करी और मान लिया कि इजराइल एक देश है। इसके बदले इजिप्ट को क्या मिला, इसके बदले इजिप्ट को मिला असैसिनेशन। जिस पीएम ने देश के लिए, याद रखें इजिप्ट की जीडीपी चलती है इस एरिया से, फाइन, जिस पीएम ने यह करा उस पीएम का ही यहां के एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप ने, यहां के चरमपंथियों ने उसकी हत्या कर दी। अब जब यह हत्या कर दी तो इस हत्या ने, इस डेथ ने क्या दिया, इस डेथ ने दिया बेसिकली इस नेशन का हमेशा के लिए एंटी हो जाना यहां के ऑर्गेनाइजेशन से। फाइन, तो यहां के जो ऑर्गेनाइजेशन है, खासकर जो हमास है, फाइन, इससे बिल्कुल एंटी है इजिप्ट। और इसका कारण क्या है अब आप समझ चुके हैं, इसका कारण है बेसिकली जियोपॉलिटिक्स। याद रखें, ये जब आपके दिमाग में क्लियर होगा, और इस तरीके से मैं जो बता रहा हूं, नो डाउट कि आप सभी इसे यहां वहां जरूर देख रहे होंगे, फाइन, पर इसे किस तरीके से आपको जो है कंसेप्चुअलाइज करना है, किस प्रकार से इसे आप यूज करना है, ये आपको अब समझ में आएगा। फाइन, तो याद रखें कि ये इजराइल वाला पार्ट है। यहां जो ऊपर दिखाई देगा, आई थिंक आपको सभी को पता होगा, ये जो है वो कौन सा सागर है, इसे कहा जाता है बेसिकली भूमध्य सागर का एरिया। ओके, तो ये भूमध्य सागर वाला क्षेत्र है। अब देखिए यहां पर जो पूरा एरिया है ये रेड सी वाला है, लेकिन हमेशा याद रखें इसे बेसिकली कहा जाता है, ये क्षेत्र इसे कहा जाता है बेसिकली सनाई की खाड़ी। ओके, ये कहलाती है। और ये याद रखिए ये जो क्षेत्र आप देख पा रहे हैं इसे बेसिकली कहा जाता है अकाबा की खाड़ी। और अब समझिएगा कि इसके इस तरफ यहां पर जो है वो स्वेज कैनाल या स्वेज नहर का निर्माण करा गया था। अब ध्यान से देखिएगा, ये जो स्वेज नहर है इसका लोकेशन देखें, इसके नीचे क्या आ जाता है, इसके नीचे आ जाता है बेसिकली लाल सागर। और याद रखिए लाल सागर वाला जो एरिया है, लाल सागर गेटवे है। अगर मैं इसे थोड़ा सा जो है वो साइड करूं और आपको समझाने का प्रयास करूं तो ध्यान से देखिएगा। याद रखिए कि अगर मैं आपको दिखाने का प्रयास करूं तो कुछ इस तरीके से आप पाएंगे कि यहां पर आपको जो है वो अरब का प्रायद्वीप दिख रहा है। और याद रखें कि इस तरीके से यहां पर आपको जो है यही वाला पोर्शन, याद रखें ये वाला पोर्शन ये दिखाई दे रहा है। फाइन, याद रखिए ये जो पार्ट आप देख रहे हैं, याद रखिएगा इस स्थान से यहां से स्वेज नहर ओपन होती है। यहां पर आई थिंक अब आप सभी को याद हो चुका होगा, यहां पर आपको एक जो है वो जल संधि दिखाई देगी। क्या कहा जाता है इसे? इसे कहा जाता है बाब अल मंडेब की संधि। फाइन, अब याद रखिएगा कि आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि बाब अल मंडेब ये किन दो देशों के बीच में आता है, पहला डायमेंशन। और सेकंड डायमेंशन याद रखिए कि आपको मुझे यह बताना है कि किस समय स्वेज नहर का फॉर्मेशन हुआ था, किस समय स्वेज नहर को बनाया गया था। अब आने वाले पांच मिनट बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत सारे डायमेंशन है जो आपको याद करने की आवश्यकता है। इसमें सबसे पहली चीज याद रखें कि स्वेज नहर का निर्माण के साथ ही भारत के जो पश्चिमी घाट के क्षेत्र हैं, खासकर जस्ट अ सेकंड मैं इसे थोड़ा सा जो है वो छोटा कर लूं फिर हम आगे बढ़ते हैं। याद रखिए कि आप पाएंगे कि भारत का ये वाला जो पोर्शन आपको दिखाई देता है ये है प्रायद्वीपीय भारत। और याद रखिएगा कि प्रायद्वीपीय भारत में आपको इस प्रकार से दिखाई देंगे हमारे मेजर पोर्ट, हमारे मेजर बंदरगाह। याद रखिएगा ये सारे बंदरगाहों के लिए एक स्टेटमेंट दिया गया कि स्वेज नहर के निर्माण के साथ ये सारे ही बंदरगाह किस कलर के हो गए, गोल्डन कलर के हो गए। कारण क्या था? याद रखें कि इन बंदरगाहों का अब उपयोग किया जा सकता था मध्य एशिया और मध्य एशिया, माफ कीजिएगा, पश्चिमी एशिया और पश्चिमी एशिया के अलावा सबसे इंपॉर्टेंटली यूरोप के साथ, अर्थात यूरोप के साथ होने वाले ट्रेड में अब महत्वपूर्ण कंट्रीब्यूशन किसका होने वाला था? याद रखें इस क्षेत्र का होने वाला था। अब यह क्षेत्र बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला था, यही कारण है कि आप पाएंगे कि ये वाला जो एरिया है स्वेज नहर के फॉर्मेशन से हमारे लिए जियोपॉलिटिकली इंपॉर्टेंट हो गया। पहला डायमेंशन। दूसरा डायमेंशन याद रखें कि स्वेज नहर वाले पार्ट के लिए आपको जियोपॉलिटिक्स पता होनी चाहिए। देखिए, एक समय पर यहां से पोर्चुगीज जो है वो जाना नहीं चाहते थे। जो गोवा वाला एरिया था पोर्चुगीज ने उसे अपने अंडर में कर रखा था और याद रखिए ये पोर्चुगीज जो है इस क्षेत्र से नहीं जाना चाहते थे। जब ये नहीं जा रहे थे उस समय भारत सरकार ने under the leadership of Jawaharlal Nehru, हम हमेशा जो है वो क्रिटिसाइज करते हैं नेहरू को, किस लिए? तो याद रखिए हम क्रिटिसाइज करते हैं नेहरू को बेसिकली जम्मू और कश्मीर वाले डिस्प्यूट के लिए, but no one used to appreciate Nehru. अगर इस एरिया से उस समय पोर्चुगीज को नहीं हटाया जाता तो याद रखिए कि उस समय जो वर्ल्ड पॉलिटिक्स चल रही थी, आपको शायद ही इस बारे में पता हो कि उस समय जो वर्ल्ड पॉलिटिक्स चल रही थी पुर्तगाल में, आप पाएंगे कि पुर्तगाल उस समय जो है वो ब्रिटेन के लिए भी और यूएसए के लिए भी, दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। और पोर्चुगीज जो है आने वाले समय में जियोपॉलिटिकली स्ट्रांग होने भी वाले थे, हुए नहीं, वो एक इत्तेफाक था, पर होते। अब समझिएगा, अगर पोर्चुगीज उस समय ये हो जाता कि मजबूत हो जाते तो ये कभी भी गोवा वाला एरिया नहीं छोड़ते, लेकिन हमारे लिए, हमारी संप्रभुता के लिए, सोवरेनिटी के लिए ये रिक्वायर्ड था कि इस एरिया को खाली कराया जाए। अब समझिए इसमें जो है वो कितना बड़ा रोल रहा किसका, नेहरू जी का, जहां आप पाएंगे कि नेहरू जी ने पुलिस एक्शन करा और एरिया को कैप्चर करा। एरिया को कैप्चर करने के बाद हम सभी ये कहते हैं कि नॉन अलाइन मूवमेंट अर्थात गुट निरपेक्ष आंदोलन जो नेहरू जी ने चलाया था सुपर फ्लॉप था। फाइन, हम जो है अपना मिलिटराइजेशन ही नहीं कर पाए, हम अपना जो है मिलिट्री एडवांसमेंट ही नहीं कर पाए। अब जब हम अपना जो है मिलिट्री एडवांसमेंट नहीं कर पाए, ये कहते हुए कि हमको युद्ध लड़ना ही नहीं है तो हम क्यों पैसा खर्च करें, यहां भारत को इसके लिए एक खामी, इसके लिए एक जो है एक पेनल्टी के रूप में 1962 की वॉर देखने को मिली। लेकिन इसी जो है गुट निरपेक्ष आंदोलन का एक बड़े लीडर थे इजिप्ट के पीएम। याद रखिए इजिप्ट के पीएम जो थे वो, मैं नाम भूल रहा हूं उनका, नासिर करके कुछ नाम है, फाइन। और इन्होंने जो है वो पार्टिसिपेट करा था और फाउंडर मेंबर्स में से एक थे नॉन अलाइन मूवमेंट या गुट निरपेक्ष आंदोलन के। और आप पाएंगे कि इस स्थान पर जब ये हुआ कि भारत ने गोवा कैप्चर करा, उस स्थिति में इजिप्ट के पीएम ने यह कह रखा था कि स्वेज नहर जो है या स्वेज वाला एरिया जो है वो ओपन नहीं होगा पुर्तगाल के शिप्स के लिए। फाइन, यानी कि जो पुर्तगाल की नेवल कमांड भारत पर अटैक करने निकला था उस नेवल कमांड को ब्लॉक कर दिया था इस स्टेटमेंट ने। अब दो जन्म यह संभव नहीं था कि पूरा अफ्रीका पार करके जो है वो नेवल कमांड जाए, युद्ध हुआ ही नहीं।
आप समझिए ये कितनी बड़ी जियोपॉलिटिकल विन है बेसिकली किसकी, आप पाएंगे नेहरू जी की। तो हमेशा याद रखें कि इस पोर्शन का एक जियोपॉलिटिकल एंगल है, एक जो है वो ज्योग्राफिकल एंगल है। इसके अलावा इस क्षेत्र की ज्योग्राफी ये मैंने आपसे डिस्कस कर ली। आइए अब हम अफ्रीका के बारे में कुछ और चीजें देखते हैं। तो हमने ऊपर वाले पोर्शंस को देख लिया, अब एक पार्ट यहां से अलग हो रहा है, इसके बारे में मैं डिटेल में बाद में डिस्कशन करूंगा। अब सेकेंडली यहां पर हमें जो है वो कुछ चीजों को और देखना है। आइए इसे हम और देखते हैं। देखिएगा, याद रखें ये जो अफ्रीका आपको दिख रहा है इसमें आपको जो है वो कुछ चीजें नोट डाउन करनी है। देखिए हर एक एरिया में आपको जो है एक अंतरिप दिखाई देगा। अभी अंतरिम क्या है या अंतरिप क्या होता है, जैसे इसे कहा जाता है, जैसे हम कहते हैं कन्याकुमारी हमारा सबसे दक्षिणतम पार्ट है, क्लियर। तो उसी प्रकार से याद रखिए कि कुछ पोर्शन होते हैं स्थल खंड के, मान लीजिए ये मैप है तो इस प्रकार से रेखा जा रही है तो अचानक से कोई पोर्शन जो ऐसे बाहर प्रोजेक्टेड होता है, इसे बेसिकली कहा जाता है अंतरिप, फाइन, या फिर अंतरिप, आशा अंतरिप, इस प्रकार से कहा जाता है। तो याद रखिएगा कि ये जो पोर्शन आपको दिखते हैं ये पोर्शन जो है वो आपको नाम के साथ याद होने चाहिए कि अंतरिप कहां है। ओके, क्लियर। अब यहां ध्यान से सुनिए, मैं इसे अभी यहां पर प्लॉट करता हूं, आपको इसका सीक्वेंस याद रखना है। ये सीक्वेंस आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। अगर आपने इसे याद नहीं करा, ये यहां से स्टार्ट होगा याद रखिए, और यहां खत्म होगा। मैं पहले इसे प्लॉट कर लूं, फिर हम जो है आगे इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। ओके, तो हमेशा याद रखिए यहां से स्टार्ट होगा अंतरिक्ष और ये यहां जाके खत्म होगा, फाइन। तो जैसे आपने सुना होगा केप ऑफ गुड होप्स या फिर आशा अंतरिक्ष, इस प्रकार से नाम आपने सुने होंगे, ये वहां खत्म होगा। तो चलिए मैं पहले इसे प्लॉट कर लूं, फिर हम डिस्कशन करते हैं। तो देखिए यहां पर बनकर रेडी हैं सारे अंतरिक्ष। याद रखें ये कहां से स्टार्ट होते हैं, तो हमेशा याद रखिएगा कि कैनरी द्वीप से स्टार्ट होते हैं। अब यहां पर मैं कुछ चीजें ऐड करना चाहता हूं, इसलिए मैंने यहां पर पहले से लिख रखा है। याद रखें ये जो कैनरी द्वीप दिखाई दे रहे हैं ये स्पेन में आते हैं, पहला डायमेंशन। सेकंड डायमेंशन याद रखना है कि इन्हीं के नाम पर यहां एक ठंडी जलधारा का नामकरण करा गया है। और यह भी याद रखिएगा ये जो ठंडी जलधारा है ये जलधारा वास्तविकता में जो है ये उत्तरदायी है इस स्थान पर सहारा मरुस्थल के निर्माण के लिए। तो याद रखें कि यहां पर एक कोल्ड वाटर करंट है और इसी के कारण वास्तविकता में किसका निर्माण हुआ है, याद रखिए इसी के कारण वास्तविकता में निर्माण हुआ है सहारा मरुस्थल का, फाइन। अब सेकेंडली याद रखिएगा कि इसके नीचे आएंगे तो ब्लांक अंतर, अंतरिप, इसके बाद वार्डे अंतरिप, वार्डे अंतरिप के पश्चात जो है पालमास, ये अंतरिप दिखाई देगा। ये क्रम याद रखिए, मैं क्यों कह रहा हूं आपसे, तो हमेशा याद रखिए ये सारे देश जो हैं अभी बनना जो है और स्टैब्लिश होना स्टार्ट हुए हैं, ये डेवलपमेंट कर रहे हैं। और यहां पर कई बार जो है आपको गृह युद्ध दिखाई देता है, अशांति की स्थिति दिखाई देती है और इनकी ज्योग्राफी जो है वो हमेशा इंपॉर्टेंट होती है। रीजन है इसे अर्ध महाद्वीप कहा जाता है, एकमात्र ऐसा महाद्वीप जहां पर सबसे ज्यादा विकासशील नो अंडर डेवलप्ड नेशन आते हैं, डेवलपिंग भी नहीं, अंडर डेवलप्ड नेशन, अविकसित देश। तो यहां पर गृह युद्ध देखने को मिलता है, कभी कभार यहां अशांति की स्थिति देखने को मिलती है। एक बहुत लंबा एरा है एक्सप्लॉइटेशन का इस एरिया का, शोषण का। तो हमेशा याद रखें कि यहां पर आने वाले अंतरिप जो है इसकी पॉलिटिक्स में इनका रोल होता है। यहां पर पोर्ट बनते हैं कई बार, यहां पर इकोनॉमिक एक्टिविटी थोड़ी तेज होती है, जो मिलिटेंट ग्रुप होते हैं वो इस एरिया को कैप्चर करने का प्रयास करते हैं, इस कारण ये क्षेत्र काफी इंपॉर्टेंट है। याद रखें कि आपको यहां पालमास दिखाई देगा। अब यहां देखिए एक नदी है नाइजर। मैं जब नदी वाला पार्ट कराऊंगा तो याद रखें मैं फिर वहां डिटेल में डिस्कस करूंगा कि ये जो नाइजर नदी है आप पाएंगे इसे जो है वो पाम ऑयल रिवर कहा जाता है। याद रखिए कि ये जो पाम ऑयल रिवर है, इस रिवर के पानी से पाम नहीं बनता, लेकिन इस नदी का उपयोग करा जाता है पाम ऑयल के ट्रेड में, व्यापार में। रिवर वाले चैप्टर में डिटेल में समझाऊंगा। याद रखें कि नाइजर नदी का मुहाना आता है, नाइजर नदी के मुहाने के एक तरफ मैंने यहां पर एक मेंशन कर रखा है बाइट ऑफ बॉन्नी, यहां पर आता है बाइट ऑफ बेनी। फाइन, तो यहां दो बाइट हैं, कुल मिला के बाइट का मतलब होता है एक एरिया जो अंदर ऐसा धसा जैसा हो, यहां पर सागर भरा हो पानी अंदर, इसे कहा जाता है बाइट ऑफ बेनी या बाइट ऑफ बोनी। फाइन, तो bight of Bonny, bight of Bonny, इसके बीच में नाइजर नदी का डेल्टा, और याद रखिए ये पूरा जो क्षेत्र है इस क्षेत्र को बेसिकली कहा जाता है गिनी की खाड़ी। क्लियर? तो नाइजर नदी, नाइजर नदी के एक तरफ बाइट ऑफ बेनी, दूसरी तरफ बाइट ऑफ बोनी, बीच में नाइजर, और ये पूरी नाइजर गिनी की खाड़ी। इसके बाद आएंगे तो ओंगे की जो है वो अंतरिप दिखाई देगा, इससे और नीचे आएंगे तो फ्रिया, इससे नीचे आएंगे तो केप ऑफ गुड होप्स। याद रखिए कि केप ऑफ गुड होप से ही बेसिकली हमारे यहाँ एक व्यक्ति आया था। आई थिंक आप सभी को पता होगा, और मैं जानना चाहता हूं किस किस को पता है। आप सभी कमेंट सेक्शन में जो है मुझे ये बताने का प्रयास करें कि कौन है जो भारत आया था। फाइन, और भारत में आने वाले आने का रास्ता जिसने खोजा था वो इसी जो है वो अंतरिक्ष से होता हुआ आया था। फाइन, अब याद रखें इसके नीचे जो है एक अंतरिक्ष दिखाई देगा, इसे अगुलहास कहते हैं। इसके ऊपर आएंगे तो सेंट फ्रांसिस्को, ये या कई बार जो है सेंट फ्रांसिस कहते हैं, फ्रांसिस्को भी कहते हैं, अंतरिक्ष दिखाई देगा। अब देखिए मैं क्यों कह रहा हूं कि ये जो सीरीज है इसका नाम है UPSC mapping, अदर एग्जाम में भी यूजफुल हो सकती है, लेकिन UPSC ने यहां पर ये पूछा है पहले। याद रखिए कि अगुलहास एक जलधारा है, वास्तविकता में ये गर्म जलधारा इधर से निकलती है। फाइन, अब देखिए ये जलधारा यहां से निकलती है, मोजाम्बिक जो है उसका एक सब चैनल है, मोजाम्बिक का एक सब चैनल है वो बेसिकली। ये जो अगुलहास है ना, अंतरिप कहां आता है, धारा इधर आती है, अंतरिप दक्षिण में आता है। फाइन, उसने प्रश्न क्या पूछा, UPSC ने प्रश्न पूछा अगुलहास ये अफ्रीका के कहां स्थित है? सभी ने पढ़ा था, अगुलहास जलधारा है, ये इस तरफ स्थित है। फाइन, उसने ऑप्शन में ही नहीं दिया ये डायरेक्शन, उसने बोला क्या, उत्तर पूर्व की दिशा में, उत्तर पश्चिम की दिशा में, दक्षिण पूर्व की दिशा में, दक्षिण की दिशा में, उसने ये दिशा ही नहीं दी ऑप्शन में। फाइन, अब याद रखिए कि अगुलहास ये एक जलधारा भी है, एक संधि, एक अंतरिप भी है, और ये जो अंतरिप है ये वास्तविकता में कहाँ है? अफ्रीका के दक्षिणी भाग। क्लियर। अब इसके बाद याद रखिए कि आगे जाएंगे तो यहां पे आपको डेलागोवा की खाड़ी दिखाई देगी। अब ये डेलागोवा की खाड़ी काफी इंपॉर्टेंट है, समझिएगा। आपको इस स्थान पर जो है वो दिखाई देगा एक देश, इसे कहा जाता है साउथ अफ्रीका। और याद रखिए साउथ अफ्रीका के अंदर एक देश है जो सिर्फ एक देश से घिरा हुआ है, स्विट्जरलैंड उसका नाम है। फाइन, स्विट्जरलैंड नहीं बच्चे, स्विट्जरलैंड। और याद रखें कि ये जो स्विट्जरलैंड है ये इसी खाड़ी के माध्यम से जो है वो अपने शिप बाहर निकालने का प्रयास करेगा भविष्य में, ऐसा उसका कहना है। इसके लिए यूएन में जो है उन्होंने स्टेटमेंट दिए थे, तब ये काफी ज्यादा न्यूज में आया था। आने वाले समय में भी आपको ये देखने को मिलेगा। अब याद रखें इस प्रकार से है, आपको कुछ इस तरीके से अगर मैं बनाकर दिखाऊं तो इस इस प्रकार से जो है आपको साउथ अफ्रीका दिखाई देगा और उसके अंदर पूरा पैक एक देश दिखाई देगा स्विट्जरलैंड के नाम से। फाइन, अब इसमें आपको याद रखना है कि डेलागोवा की जो खाड़ी है ये इंपॉर्टेंट है। अब देखिए डेलागोवा की खाड़ी से ये जो पूरा एरिया है इसे बेसिकली कहा जाता है मेडागास्कर का क्षेत्र, या फिर इसे कहा जाता है मोजाम्बिक चैनल, यानी कि मोजाम्बिक चैनल से मेडागास्कर अलग होता है किससे? अफ्रीका से। और याद रखिए इसी मोजाम्बिक चैनल की शुरुआत कहां से होती है, ये UPSC में पूछा गया प्रश्न है। याद रखिएगा ये स्टार्ट होता है डेलागोवा की खाड़ी से और कहां तक जाता है, तो याद रखिए कि एक और अंतरिप है जिसे कहा जाता है डेला गाडो। फाइन, डेला गोवा खाड़ी से डेलागाडो की अंतरिप तक बेसिकली चैनल का विस्तार है। अब याद रखें इस चैनल के अंदर जो है ये एक तो मोजाम्बिक जो चैनल आपको दिखा, मोजाम्बिक चैनल इस खाड़ी से इस संधि तक, इस अंतरिप तक दिखता है। इसमें याद रखिए इसमें नीचे आपको एक द्वीप दिखाई देगा यूरोपा के नाम से, ये फ्रांस ओन करता है। और इसके ऊपर जो है आपको मोरोनी के नाम से एक द्वीप दिखाई देगा। अब आपको मुझे बताना है कि मोरोनी द्वीप को कौन ओन करता है, एक मैंने बता दिया यूरोपा जो है ये फ्रांस ओन करता है। अब इसके पश्चात याद रखें कि बाहर आएंगे आप तो आपको मेडागास्कर दिखेगा, यहां पर रीयूनियन आइलैंड दिखाई देंगे। अगर आपने मेरी इंडियन मैपिंग की सीरीज देख रखी है तो आपको ध्यान होगा कि इस स्थान से जो है वो इंडिया निकला था और दक्कन के पठार का निर्माण हुआ था। इसी प्रकार से याद रखिए इसके ऊपर मॉरिशस दिखाई देगा, जहां पर string of pearl, string of flower counter करने के लिए इंडिया की एंट्री है। अब इसी प्रकार से आप आगे जाएंगे तो आपको यहाँ पे हफून अंतरिप दिखाई देगा। और याद रखिए ये जो हाफून अंतरिप है ये सोमालिया वाले एरिया में आता है और इस अंतरिप वाले क्षेत्र में जो है वो काफी ज्यादा पायरेसी देखने को मिलती है। अब मैं आपको बताना चाहता हूं, याद रखिएगा कि जो पायरेसी है हर एक प्रकार के देश में, हर एक देश में एक प्रकार का ऑर्गेनाइज्ड क्राइम होता है। इंडिया में माफिया नहीं होते, हम यूज कर लेते हैं, बट एक्चुअल माफिया होते हैं रशिया के।
ठीक, इसी प्रकार से याद रखिए कि आपको यूएसए में भी जो है एक कल्चर दिखाई देगा स्मगलिंग का। फाइन, असली हवाला और स्मगलिंग यूएसए का आज कल्चर है। फाइन, दूसरी चीज याद रखिए कि हर एक देश में अपने तरीके का एक ऑर्गेनाइज क्राइम होता है। जैसे इंडिया में आपको डेकोइट्स दिखेंगे, डाकू दिखेंगे। फाइन, इंडिया के डाकू फेमस है, सोमालिया के पायरेट्स फेमस है। आपने देखा होगा वो एक तोता रखा होता है, एक हाथ में जो है वो ब्लैक कलर का स्पॉट होता है, वो पायरेट्स की निशानी है, वो यहां रहते थे। फाइन, तो ये सोमालियन पायरेट्स फेमस है, जो रशिया है वहां के माफिया फेमस है, इसी प्रकार के इंडिया के जो है डेकोइट्स फेमस थे। तो एक प्रकार का ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम का मतलब होता है वो क्राइम जिसको प्लान बनाकर एग्जीक्यूट करा जाता है। ओके, तो आपको यहाँ हाफ मून दिखाई देगा, यहाँ पे डेलागार्डो, यहाँ पे डेलागोवा की खाड़ी, ये यूरोपा और ये पूरा क्षेत्र, ये बाहर से हमने अफ्रीका को अभी देखा है। देखिए मैं आपको बताऊं तो मैंने आपको इस क्लास में बेसिकली एक इस क्षेत्र के बारे में समझाया है, एक इस क्षेत्र के बारे में समझाया है, आउटर पोर्शन के बारे में समझाया है। इसमें समय लगता है, याद रखिए कि ये इतना आसान नहीं है। It use to take time to understand कि चीजें एग्जैक्टली कैसी हैं, प्रश्न कहां से आते हैं। अगर मैं चाहूं तो आप देखिए, सिंपल सी बात है कि आप सभी ज्यादा वो वीडियो देखते हैं जो फर्स्ट आता है। मैं एक ही वीडियो में जो है वो काफ़ी चीज़ें कवर करके आप तक ज़्यादा पहुंच सकता हूं, ज़्यादा जो है वो इंगेजमेंट हो सकता है। पर याद रखिए ये आपके साथ जो है वो एक छोटा सा धोखा जैसा होगा, चीज़ों को लेस क्वालिटी के साथ आपको प्रोवाइड करना। तो मैं चाहता हूं क्वालिटी हम मैनेज करें, थोड़ा सा वीडियो जो है वो एक दो ज़्यादा आ जाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप तक कंटेंट अच्छा पहुंचेगा। अब मैं आप सभी से कहूंगा कि अगर आप चाहें तो आप जो है वो मैराथन वाली क्लास में आ जाएं, जिससे मैंने वो क्लास ऑर्गेनाइज इस समय इसलिए करी है जिससे आगे की जो क्लासेस हैं वो थोड़ी टेक्निकल होने वाली हैं, तो वो आपको बेहतर तरीके से समझ में आ जाए। ओके, हम पूरा जो है वो पोर्शन कवर करने का प्रयास करेंगे, अगर आपके पास समय हो तो अवश्य आएं। चलिए, तो हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट क्लास में अफ्रीका के अंदर वाले पार्ट में। अब हम इन क्षेत्रों को डिटेल में देखेंगे और मैं ये मानकर चलता हूं कि आप लोग जो है वो इसके नोट्स बना रहे हैं। मेरे टेलीग्राम चैनल से इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। फाइन, और मैं फिर से कहूंगा कि P2I batch one door solution है, जरूर आइए और कोशिश करें कि 15 तारीख से थोड़ा सा पहले आ जाएं, जिससे आपका जो है वो कोर्स कम से कम छूटे। अगर आप चाहें तो मेरा कोड जरूर यूज करें, इससे हमें ये पता चलता है कि हमारा वर्क कैसा चल रहा है। फाइन, तो it is like appreciation for me also. Fine, चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। हैव अ, और याद रखें कि मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और ये भी याद रखिए कि आपको हमेशा नोट्स मेकिंग पर फोकस करना है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Have a very nice day. Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।